देवास में राजौदा रोड पर एक जगह तार फेंसिंग काटकर फिर ताला तोड़कर एक निजी स्कूल के स्टोर में घुसकर प्रिंटर, पानी की मशीन और अन्य सामान पर दिन दहाड़े हाथ साफ करने वाली पारदी गैंग की दो महिलाओं और दो नाबालिग युवतियों को लोगों ने रंगे हाथ शनिवार सुबह पकड़ लिया। इनके पास से करीब पच्चीस हजार रुपए का सामान बरामद किया गया। महिलाएँ और युवतियाँ मूल रूप से आष्टा क्षेत्र के रहने वाली बताई जा रही है। नाहर दरवाजा थाना टीआई प्रदीप राय ने बताया कि महिलाएँ और युवतियाँ जब चोरी करके जा रही थी तब वहाँ के चौकीदार ने देखकर आवाज लगाई। बाद में आसपास मौजूद लोगों ने उनको पकड़ लिया और पुलिस को सूचना दी गई। आरोपी युवतियों की उम्र तेरह और चौदह साल है। मामले में धारा चार सौ चौपन, तीन सौ अस्सी के तहत केस दर्ज किया गया है। ये बात भी सामने आई है कि उक्त स्कूल में पूर्व में भी चोरी की वारदात हो चुकी है। टीआई राय ने बताया कि प्रारंभिक पूछताछ में ये पता चला है कि इन महिलाओं द्वारा या तो अपने या किसी अन्य के छोटे बच्चे को रुलाकर लोगों का ध्यान भटकाया जाता है और फिर मौका पाकर वारदात कर दी जाती है। महिलाओं और लड़कियों द्वारा अन्य जगह वारदात करने के बारे में पूछताछ की जा रही है।
दस बजे के आर अकादमी जो कि अपने राजौदा के पास है, वहाँ का ये स्टोर्स में चार ये क्या नाम पारदी महिलाएँ तार फेंसिंग काट के और फिर ताला तोड़ के उनके स्टोर में घुस गए और स्टोर में से उनकी ने मतलब एक प्रिंटर और एक छोटी पानी की मशीन और अदर्स आइटम जो उनके रखे हुए थे वो चोरी करके जा रही थी। वहाँ के चौकीदार द्वारा आवाज़ लगाने पर वहाँ के स्टाफ ने उनको रोका, पुलिस को खबर की। उन चारों पारदी महिलाओं से करीब पच्चीस हज़ार का चोरी का माल बरामद किया है। चारों को अभिरक्षा में लेकर न्यायालय प्रस्तुत किया गया है। और चूँकि ये पारदी महिलाएँ इस तरीके से दिन में भी इन्होंने नकबजनी जैसी वारदात की है, तो हम प्रयास करेंगे कि हमें पुलिस रिमांड मिल जाए और आगे।
देवास से ब्यूरो चीफ अभिषेक सोनी की रिपोर्ट।